Hare Krishna, आप सबको स्वागतम। GITAMRITA_BINDU के Bhagavad Gita के छठे अध्याय में हम लोग प्रवेश कर रहे हैं आज। अभी प्रार्थना से शुरू करेंगे। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Everybody Hare Krishna Hare Krishna Krishna Krishna
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama
Hare Rama Rama Rama
Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Rama Hare Rama Rama Rama
Hare
Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Prabhupada Srila Prabhupada.
Prabhupada
हरे गोपाल नारायण नाम संकीर्तन की, श्रीमद् Bhagavad Gita की। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ॐ नमो भगवते वासुदेवाय।
ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुः उन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमा ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिन्निति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna. इस छठे अध्याय के शुरुआत में हम्म, मन के विषय में एक महत्वपूर्ण चर्चा होती है। इसके पिछले अध्याय के अंतिम श्लोक में हमने पढ़ा शांति सूत्र, कैसे तीन चीज समझने से हम असली शांति को प्राप्त करते हैं। क्या क्या है? भगवान ही भोक्ता है, इस दुनिया के सब चीज़ भगवान की खुशी के लिए है और उनको ही इन चीज़ों को अर्पित करना चाहिए। ऐसे करने से हम खुद भी तुष्ट होंगे, सब जीवों को तुष्ट कर सकते हैं। जैसे दो सरल उदाहरण दिए गए हैं भागवत में, जैसे हमारे शरीर के सब अवयव मिलजुल कर पेट को पोषण देने के लिए कर्म करते हैं। जैसे पैर चलता है होटल में, आंख देखता है भोजन को, नाक सूंघता है, हाथ उठाकर मुख में देता है, दांत चबाता है, जिह्वा स्वाद लेता है। लेकिन अंततोगत्वा सब लोग मिलजुल कर किसके लिए काम कर रहे हैं? पेट के लिए। लेकिन अगर ये सब लड़ाई करेंगे, अरे ये पेट बैठे बैठे खा रहा है, हम सब लोग कसरत कर रहे हैं, इस तरह पंचतंत्र में कहानी आता है। बाद में सब लोग स्ट्राइक में चले गए, तो वैसा तो देखा जाए तो ये सब थक गए, पैर थक गया, हाथ थक गए, सब लोग समझ गए <laughs> पेट को दिए बिना हमको पोषण नहीं मिलने वाला है। भगवान भी ऐसे ही है। जब हम भगवान को ना मानकर हम अपने अपने स्वार्थ भावना को लेकर अपने इंद्रियों की तुष्टि के लिए हम इधर उधर भागदौड़ करते हैं, हम सूख जाते हैं, अनेक तकलीफ होता है इस दुनिया में। लेकिन सब जीव साथ में आकर मिलजुल कर भगवान को पोषण देंगे, भगवान के मंदिर में आते हैं, भगवान को सर झुकते हैं, भगवान के लिए कीर्तन करते हैं, भगवान की कथा श्रवण करते हैं, अपने मन इंद्रियों को संयमित करके भगवान की भक्ति में लगाते हैं। तो भगवान की तुष्टि के लिए जो काम करता है वो सारी दुनिया को भलाई कर रहा है। यही एक उदाहरण दिया है। दूसरा उदाहरण दिया है, पेड़ के मूल में पानी डालने से सारे पेड़ के डालियों को, हाँ, जैसे पत्तों को, फूलों को, फलों को पहुंच जाता है। हालांकि पेड़ बहुत बड़ा भी हो सकता है, विशाल भी हो सकता है, सिर्फ एक ही पॉइंट में पानी डालने का बस वो मूल है। भगवान भी हाँ, ऐसे ही मूल है। यथा तरोर्मूल निषेचनेन तृप्यति तृप्यन्ति तत्स्कंद भुजोपशाखा प्राणोपहारा चयतेन्द्रियाणाम तथैव सर्वार्हणमच्युतेज्य। भगवान अच्युत की पूजा जब किया जाता है वो पेड़ के मूल में पानी डालने के बराबर है, सारे दुनिया की जीवराशियों को भलाई होगा उससे। तो ये एक बात हमने सीखा था। दूसरी बात है सर्वलोक महेश्वरम, भगवान ही सब लोगों के परमेश्वर हैं, सब देवता भी उनको झुकते हैं। तो भागवत में एक ऐसे कथा आता है कि बलि महाराज करके एक राजा देवताओं को भी संपत्ति को भी छीन लिया था उसने। स्वर्ग में जाकर इंद्र की कुर्सी में बैठ गया वो, सब देवताओं को भगा दिया उसने। तो देवताओं की माँ अदिति प्रार्थना करके भगवान को विनती की उन्होंने, मेरे पुत्रों के राज्य को आप लौटा दीजिए असुरों से। तब भगवान एक वामन देव बनकर आए, बटु वामन छोटे। तब बलि महाराज को मिलने के लिए गए, दान स्वीकारने के लिए। बलि महाराज ने देखा कि एक छोटा ब्राह्मण आया है, तेजस्वी ब्राह्मण, मन में उनको देने की इच्छा हुई। बोला कि हे ब्राह्मण, तीनों लोग मेरे हैं, तुमको जो लेना है ले लो मेरे से। तो उनके अंदर ऐसे गर्व था। भगवान तो मुस्कुरा रहे थे, बोले कि मुझे तीन पाँव चाहिए बस। वो बोला कि आप तो बाल बुद्धि है तुम्हारा, तुम छोटे हो, तुम्हारा बुद्धि भी छोटा है, तो भविष्य में तुम्हारा संसार बढ़ जाएगा, बीबी आ जाएगी, अभी से थोड़ा जमीन थोड़ा ज़्यादा ले लो, मैं तो सक्षम हूँ। लोग बोलेंगे कि अरे लेने वाले के पास अकल नहीं है तो देने वाले को भी अकल नहीं है क्या, इतना थोड़ा दिया है बोलेंगे लोग हैं। वो बोले नहीं नहीं मैं ब्राह्मण हूँ, जितना चाहे उतना ही लूँगा। बोला ठीक है, अर्घ्य दे दिया हाँ, कमंडल लेकर। तब भगवान ने अपने आप को विस्तरित करके, हाँ, त्रिविक्रम करके एक पाँव से ऊपर का दूसरे पाँव से नीचे का सब अधलोकों को पूरा माप लिया। तीसरा पाँव रखने के लिए स्थान नहीं था। भगवान ने पूछा किधर रखूँ अभी? तब बलि महाराज ने बोला कि आप तो महान, आप तो भगवान है साक्षात, मैं प्रसन्न हूँ जो आपकी ही संपत्ति को लेकर मैं भोग रहा था, अभी आपको ही सौंपा दे दिया, मुझे बहुत खुश हो रहा है। तो आप, आपको मैं आत्मनिवेदन करता हूँ, मेरे सर के ऊपर आपका पाँव रखिए बोलकर मेरे दादाजी पर, मेरे दादाजी जो हैं प्रहलाद महाराज, उनके अनुयायी बनकर मैं भी आपके भक्त बन जाऊंगा। बोला खुश हो गए भगवान। भगवान बोले कि बलि, तुम आसुरी प्रवृत्तियों को त्याग कर तुम मेरे भक्त बन गए, इसलिए मैं तुमको तीन वरदान देता हूँ। आधे लोकों में तुमको बिलस रूप का राजा बनाऊंगा, दूसरा मैं खुद ही तुम्हारे द्वारपाल बनूंगा, तीसरा है अगले जन्म में तुम इंद्र बन जाओगे, अभी जो संपत्ति तुमसे मैं लूट लिया अभी उसको वापस कर दूंगा तुमको। इस तरह वरदान देकर भगवान उनके साथ प्रेममय संबंध जोड़ लिया। इस तरह जो समझ जाते हैं बलि महाराज जैसे सर्वलोक महेश्वर भगवान हैं, वो लोग भगवान के शरण जाते हैं। तो उनको भी आनंद हुआ, भगवान को भी आनंद हुआ। सब भक्त जो इस कथा को सुनते हैं वो भी समझ जाते हैं कि भगवान ही सर्वलोक महेश्वर हैं।
तीनों लोग उनका ही है, तीनों लोग ही नहीं, अनंत कोटि ब्रह्मांड उनका। और सुहृदम सर्वभूतानां, सब जीवों के हृदय में भगवान विराजमान है अंतर्यामी के रूप में है। ईश्वर सर्वभूतानां हृदय देशे अर्जुन तिष्ठति, सब जीवों के हृदय में अंतर्यामी के रूप में भगवान खड़े हैं, जीव के बाजू में। इसलिए वही नियंत्रणकर्ता भी हैं, वही शुभ चिंतक भी हैं। तो ये लास्ट श्लोक में हमने पढ़ा था, अभी हम आगे बढ़ेंगे। ये ध्यान योग छठा अध्याय Bhagavad Gita के। इधर आज पहले नौ श्लोकों में योगारुरुक्षु योगारूढ़ करके दो स्तर है योगी का। उसमें योगारुरुक्षु शुरुआत का स्तर है, योगारूढ़ परिपक्व स्तर है, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो ये सारांश अभी दो अंगों में दिया गया है। पहले चार श्लोकों में भगवान इसके बारे में तीन विषयों के बारे में बोलेंगे, संन्यास, योग और निष्काम कर्म योग। ये तीनों के बारे में बोलेंगे भगवान थोड़ा बहुत। देखिए, अभी संन्यास लेने वाले जो होते हैं उनको बताया गया कि वो सब चीज़ों को, कर्म को भी वो त्याग करके उन चीज़ों से किसी आकर्षण ना होकर वैराग्य को लेकर वो जाते हैं जंगल में, ये संन्यासी। और योगी लोग जो होते हैं उनको इंद्रियों का निग्रह करना चाहिए, नियंत्रण करना चाहिए उनको। लेकिन भगवान बोलेंगे ये दोनों से श्रेष्ठ निष्काम कर्म योगी है। क्यों? उसके अंदर संन्यास, संन्यासी के अंदर जो वैराग्य है वो निष्काम कर्मयोगी के अंदर भी है। बड़े बड़े राजा लोगों के बारे में हमने बताया था, जैसे युधिष्ठिर महाराज, अम्बरीश महाराज इत्यादि। वो लोग रहते हैं सबके बीच में, लेकिन अनासक्त होकर रहते हैं, सब चीज़ भगवान को भोग चढ़ाते हैं। इस, उस तौर पर देखा जाए तो वो संन्यासी जैसे हैं। और उनके इंद्रियों को सब भगवान को दे दिया उन्होंने सेवा में, ऋषि के ना, ऋषिकेश सेवना, इसलिए उनके इंद्रियों का दुष्प्रयोग नहीं हो रहा है, इसलिए वो योगी भी हैं। ऐसा संन्यासी च योगी च, ऐसे भगवान बताएंगे पहले शुरुआत में। मैं सारांश आपको बता दिया है ताकि हम इस, इन चीज़ों को जल्दी से हम आगे बढ़ जाएंगे। इसके बारे में कल भी बताया था मैंने। यही बलि महाराज का कथा भी बताया मैं आपको। हाँ? देखिए बलि महाराज दान दे रहे हैं बटु वामन को, हाँ? लेकिन प्रेममय संबंध जुड़ गया उनका भगवान से। वो समझ गए कि भगवान ही सब जीवों के परम पिता हैं, खुद भी उनके भक्ति में जुड़ लिया। इस तरह हम लोग भी इस दुनिया के पदार्थों से आसक्त ना होकर बलि महाराज जैसे भगवान से प्रेममय संबंध जोड़ना चाहिए हमको। वो समझ गए भगवान ही सबके बेस्ट फ्रेंड है। तो इधर भगवान कृष्ण शुरुआत में चार श्लोकों में दो श्लोक अर्पित करते हैं, किसके लिए? निष्काम कर्मियों के लिए वापस। क्यों? ये बोलने के लिए कि निष्काम कर्मियों करके एक व्यक्ति अगर शुद्ध हो गया, उसके बाद ज्ञान जग जाता है कि मैं आत्मा हूँ, मैं शरीर नहीं हूँ। उसके बाद परमात्मा का ज्ञान भी जगता है। तो उस अवस्था में अचानक एक व्यक्ति को अपने निष्काम कर्मियों को त्याग कर तुरंत अष्टांग योग में नहीं प्रवेश करना चाहिए।
अष्टांग योग चालू करने के बाद भी पहले चार सीढ़ियां तक उनको निष्काम कर्म योग भी साथ साथ करना चाहिए। इसलिए भगवान निष्काम कर्म योग के गुणगान भी कर रहे हैं इधर उसके कारण। श्री भगवानुवाच अनाश्रित कर्म फलम कार्यं कर्म करोति यः स सन्यासी च योगी च न निरग्निर्न चाक्रियः। भगवान बताते हैं कि कर्म फल से अनासक्त होकर कार्यम कर्म करोति, कर्म करोति का मतलब तुम्हारी ड्यूटी करो, हाँ? लेकिन कर्म फल से अनासक्त रहो, वो ही असली संन्यासी है। इस तरह बोलकर वो निष्काम कर्मयोगी की गुणगान कर रहे हैं भगवान। हाँ? तो ये बाद में फ्लो चार्ट देख लीजिए आप। इधर देखिए, इधर यही बताते हैं श्रीधर स्वामी भी, चित्ते शुद्धेपि न ध्यानम बिना संन्यास मात्रतः। जब तक चित्त शुद्ध नहीं हुआ है सिर्फ संन्यास लेने से काम नहीं होता, मोक्ष नहीं प्राप्त होता बोलते हैं। हाँ, और ये बोलते हैं कि कभी कभी मन चित्त शुद्ध हो गया है, लेकिन अभी तक उन्होंने मेडिटेट करके ध्यान करके भगवान के ऊपर जाने लगा है, इसके कारण क्या होगा, वापस लौट आएगा वो। इसलिए वो बोलते हैं कि ज्ञान योग की पूर्ति जब होता है तो परमात्मा की ध्यान चालू होता है। उधर से परमात्मा की पूर्ति जब चालू पूर्ति होता है उसमें भगवान का साक्षात्कार प्राप्त होता है इसे। तो <clears throat> इस तरह ये अष्टांग योग क्यों दिया गया है, बताते हैं कि मन को स्थिर बनाने के लिए, इसलिए अष्टांग योग दिया गया है, इसे बताते हैं अस्थिर मन को स्थिर बनाने के लिए। तो आ, बताते हैं इधर प्रभुपाद जी उनके तात्पर्य में, यह अष्टांग योग कलयुग के वासियों के लिए नहीं है। अर्जुन भी खुद इसको नकार देगा बाद में, आप सुनेंगे बाद में। हाँ, इसलिए कर्मयोग जो है निष्काम कर्मयोग वो उचित है। और इस तरह जो नीचे पिक्चर में आप देख रहे हैं, एक व्यक्ति मुस्कुरा भी रहा है, रो भी रहा है, ये मन का स्थिति है, संकल्प विकल्प हाँ करता है। इसलिए ऐसे मन को स्थिर करने के लिए परमात्मा के ऊपर ध्यान करना और ये अष्टांग योग को पालन करना। इधर भगवान भी यही बता रहे हैं, चक्रवर्ती ठाकुर और बलदेव देवभूषण बता रहे हैं कि अचानक तुम निष्काम कर्म योग को छोड़ो मत, क्योंकि वो चित्त को शुद्ध करता है वो, उसको कर, करने के साथ साथ अष्टांग योग को भी चालू कर सकता है व्यक्ति। तो ये बताते हैं कि हाँ वही, तो इसके बारे में ऑलरेडी बता दिया मैं आपको पहले से। हाँ, अभी इधर जो बताया गया है, हाँ तो प्रभुपाद की तात्पर्य में जो बात बताया था मैंने अब भी बताया आपको, दो उदाहरण दिया ना, पेट के मूल में पानी डालना और पेट में भोजन डालना, उसका उदाहरण इसके संबंध में दिया था मैंने ऐसे। हाँ। तो भगवान कृष्ण के भक्त जो होता है उसको परफेक्ट योगी बोलते हैं, पक्का योगी है वो। क्यों? क्योंकि वो जानता है कि मैं भगवान का एक अंश हूँ, हाँ, इसलिए भगवान को सेवा देने से ही मेरे सब भलाई है, वो जानता है अच्छी तरह है। और खुद के लिए कुछ इच्छा नहीं करता है। देखिए, ज्ञानी इच्छा करता है ब्रह्म ज्योति में लीन होकर आराम करने के लिए, योगी इच्छा करता है अष्ट सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए। हाँ। अगर कोई कर्मी हो वो भी इस दुनिया में भोग के वस्तु के पीछे चलता है, लेकिन भग-, भगवान के भक्त जो है उसको भौतिक प्राप्ति भी नहीं चाहिए, आध्यात्मिक अपेक्षा भी नहीं है उसका। आगे जाकर प्रभुपाद जी एक तात्पर्य में कोट करते हैं, न धनम न जनम न सुंदरीम कविताम वा जगदीश कामये मम जन्मनि जन्मनीश्वरे भवतात् भक्ति रखयितु की त्वयि। बताते हैं कि हे भगवान, मुझे मोक्ष प्राप्त करके भगवत धाम में आकर रहना है करके मैं आपसे, अ, आकांक्षा भी नहीं करूंगा, आप जिधर रखेंगे मुझे मैं उधर रहूंगा। ऐसे एक सुंदर गीत गाते हैं भक्तिविनोद ठाकुर, मानस देहो गेहो यो किचु मोर अर्पिलु तुवा पदे नंद किशोर, संपदे विपदे जीवने मरणे दाय मम गेला तुवा हो पद वरणे, मारो बिराखो भी जो इच्छा तोहार, नित्यदास प्रति तुवा अधिकार। क्या बताते हैं इसमें, हे भगवान आप मुझे कु-, मेरे, मेरे पास दो जो भी है, मेरे शरीर है, मेरे नाता रिश्ता है, मेरे घर है, मेरे मन है, सब कुछ मैं आपके श्री चरण में न्यौछावर करता हूँ। और मैं जीवित रहते समय मृत्यु के पर्यंत भी, उसके बाद भी मैं सदा आपका भक्ति करते रहूँगा। मुझे कुछ अपेक्षा नहीं है आपसे। हम्म। अगर अगले जन्म चतुर्मुख ब्रह्मा का आप जन्म देंगे मुझे, उसमें अगर आपको मैं भूल जाऊंगा, बुलकड़ हो जाऊंगा, वो कुछ काम का नहीं। लेकिन एक भक्त के घर में कीड़ा भी बनूंगा, उधर महाप्रसाद का आकर आपका स्मरण आएगा मुझे, बस उतना ही मुझे चाहिए। इस तरह भक्त की अपेक्षा यही है। हम जैसे पांडवों का पिक्चर दिखाया है, इधर आप देख रहे हैं, आप पांडव लोग ऐसे ही थे। हे भगवान आप हमारे हैं, हम आपके हैं, आपका स्मरण करना, आपकी खुशी के लिए काम करना, आपके हाथ में हम कठपुतली बन, बन जाएंगे और आपकी इच्छा अनुसार हमारे जीवन चलाएंगे। तो इस तरह के भक्त जो है उसके व्यक्तित्व जो है भगवान के साथ जुड़ जाता है इस तरह भक्ति भावना से। इसलिए उसकी बुद्धि, उसके मन, उसके इंद्रिय सब भगवान की ओर ही मुड़कर उसी दिशा में चलते हैं। हम्म। यही उच्च कोटि का धर्म है, हम्म, भक्ति धर्म। लेकिन इसके बारे में सातवां अध्याय से लेकर बारहवां तक पढ़ेंगे बाद में।
लेकिन अभी बोल दिया मैंने, क्यों? क्योंकि छठे अध्याय में अष्टांग योग बताया जाएगा, लेकिन अर्जुन उसको नकार देगा, उसको बोलेगा कि ये नामुमकिन है। तो उसके बाद भक्ति योग को भगवान प्रस्तुत करेंगे। इधर देखिए वैकुंठ का सुंदर दृश्य है। इधर वैकुंठ में सब जीवराशियां इसी भावना को लेकर भगवान की सेवा में जुड़े हैं, लक्ष्मी नारायण के। इधर देखिए स्कूल प्रिंसिपल है, सब बच्चे उनको मान रहे हैं, तो वो सबको शिक्षा दे रहा है, ट्रेनिंग दे रहा है, डिग्री दे रहा है उनको, है कि नहीं। कंपनी के एम्प्लॉयज़ हैं, वो सीईओ को मानते हैं, हैं? काम करते हैं, उनको सैलरी मिलता है, अच्छा सुविधाएं मिलता है। कोई देश के प्रजा हैं, प्रधानमंत्री को मान कर मान कर चलते हैं, कर देते हैं उनको, तो उनको सब तरह की सुविधा प्रदान करता है। इस तरह अनेक लोग एक व्यक्ति को मानकर उसके अंडर में काम करते हैं, उनको सब सुविधा मिल रहा है। इसी तरह शास्त्र बताते हैं कि इधर कोटि कोटि जीवात्माएं भगवान कृष्ण को सेवा देना चाहिए और कृष्ण उनको शाश्वत आनंद प्रदान कर सकते हैं। नित्यो नित्यानाम चेतनश्चेतनानाम एको बहूनाम यो विदधाति कामान, ऐसे एक श्लोक है। भगवान भी नित्य, हम नित्य हैं, भगवान चेतन, हम भी चेतन है, लेकिन भगवान एक है, हम अनेक हैं। इसलिए भगवान भक्त वत्सल को मानकर जो लोग भक्तिभाव में जुड़ते हैं, भगवान उनके लिए सदा उनकी सुरक्षा प्रदान करते हैं। जैसे इधर आप देख रहे हैं द्रौपदी की उदाहरण। यम संन्यासमिति प्राहुर् योगम तम विद्धि पांडव न ह्यसन्न्यस्त संकल्पो योगी भवति कश्चन। इधर बताते हैं कि त्याग, इधर बताते हैं कि संन्यास का मतलब क्या है। संन्यास और योग एक ही चीज से बताते हैं भगवान। क्या है ये, क्यों? संन्यासी इंद्रियों के विषयों को त्याग कर, त्याग कर आत्मज्ञान के ऊपर ध्यान देता है, और योगी इंद्रियों को नियंत्रित करता है ताकि इंद्रियों के विषयों के पीछे ना मना भागो। दोनों का उद्देश्य तो एक ही है, इस तरह बताते हैं। लेकिन इधर बता रहे हैं कि कोई भी योगी नहीं बन सकता जब तक वो इंद्रिय भोगों के विषयों को त्यागता नहीं, ऐसे बताते हैं। इधर पिक्चर में दिखाया गया है, कुछ लोग जानवर जैसे बलात्कार करते हैं स्त्री को, उनको कुत्ते का शरीर मिलता है। कोई कुछ भी खा लेता है उसको सुअर का शरीर मिलता है। कोई पुण्य करके स्वर्ग में जाकर इंद्र पदवी प्राप्त करता है। लेकिन अगर कोई भगवान कृष्ण की भक्ति करता हो, शुद्ध भक्ति, वो इस ब्रह्मांड को भी छेद कर बाहर निकल कर ब्रह्मज्योति को भी पार करके गोलोक में पहुंच जाता है, भगवान कृष्ण को मिलता है। नित्य निरंतर काल के लिए शाश्वत जीवन प्राप्त होता है उसको। तो हम लोग अपने अपने कर्म के अनुसार हमको प्राप्त होता है। इसलिए इंद्रिय भोगों से हटकर दूर रहना चाहिए, इंद्रिय भोग नहीं करना चाहिए, भगवत भक्ति में लगना चाहिए। ये पॉइंट है। इधर देखिए, स्वार्थी लोग क्या करते हैं, वो लोग भगवान के बारे में कुछ जानकारी नहीं, इसलिए वो जन्म मृत्यु जरा व्याधि में, व्याधि में फंसते हैं वो लोग इंद्रिय तर्पण करके। लेकिन असली संन्यास नहीं तो भक्ति योग क्या है, बताते हैं कि ये जानना कि मैं भगवान के अंश हूँ। मार्जिनल नदी बोलते हैं, उसका मतलब है जैसे नदी का तट जो है कभी गीला कभी सूखा होता है, इस तरह हम लोग कभी भगवत धाम है कभी इधर, हाँ, हम जीव रहते हैं। हम दोनों स्थान में रहने के लिए हमारे, हमारे पास स्वतंत्रता है, इच्छा करेंगे तो भगवान की भक्ति करके हम उधर रह सकते हैं, नहीं तो भगवान को भूल कर इधर आ सकते हैं हम, हाँ, इस तरह बताते हैं। इसलिए जीव समझ जाता है कि मैं बद्धावस्था में नहीं रहना चाहता, हाँ, इस तरह ये अपने असली स्थिति को समझ कर जो भक्ति करता है, हाँ, वो भक्ति योग है। इधर बताते हैं, देखिए योगी तो इंद्रियों को नियंत्रण करता है बस, और परमात्मा का स्मरण करने के लिए प्रयत्न करता है। लेकिन भक्त क्या करता है, इंद्रियों को नियंत्रण करने के लिए उसके पास एक आसान मार्ग है, सब इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाता है। एक उदाहरण देते हैं प्रभुपाद जी, दूध जो होता है उसको ज़्यादा पीने से डायरिया होता है, डिसेंट्री हो जाता है, बहुत अनेक बार बाथरूम जाना होता है, मलमूत्र का विसर्जन होता है बहुत। उसको बंद करने के लिए दूध का परिवर्तित रूप दूसरा है, क्या है, दही। <laughs> दही पियो बंद हो जाता है, वो दूध से ही बनाया हुआ वो भी है। इसी तरह दुनिया के सामान जो होते हैं इंद्रिय भोग के विषय, उनको भोग भोग कर इंसान को रोग होता है। लेकिन उन्हीं चीज़ों को लेकर हम भगवान की सेवा में लगा दिया हमने। जैसे दही पीने से डायरिया बंद होता है, इस तरह उनको भगवान को देने से हम दिव्य हो जाते हैं। जैसे लोहे को आग में डालने से तप जाता है ना, ऐसे है, इस तरह हम भी दिव्य बन जाते हैं उन चीज़ों को भगवान की सेवा में लगाने में। यह भक्ति मार्ग की श्रेष्ठता है। जैसे अगर आपके एक पाँव में कांटा चुभ गया, उसको आ दर्द हो रहा है, उसको निकालना तो क्या करते हो, दूसरा कांटा लेकर उसको निकालते हैं आप, कांटे से कांटा निकालना। इस तरह इस भौतिक दुनिया के कर्म बंधन से उठने के लिए दूसरे तरह का कर्म हमें करना चाहिए। क्या है, भगवान से जुड़ा हुआ कर्म, उसको अकर्म बोलते हैं। वो भक्त बुद्धि बुद्धिमान है। ज्ञान लोग, योगी लोग क्या करते हैं, उस कांटा चुभ गया उसको निकालने के लिए बहुत यत्न कर रहे हैं भक्ति की सहयोग लिए बिना, इसलिए वो कर नहीं पा रहे हैं। लेकिन भक्त लोग आसानी से प्रगति कर लेते हैं। ये बात समझ करके मैं भगवान का दास हूँ, भगवान मेरे स्वामी हैं, भगवान का मैं अंश हूँ, भगवान को सेवा देते हैं, अपने मन बुद्धि इंद्रिय सबको भगवान में लगा देते हैं। इसलिए देखिए इधर नी-, सबसे नीचे जानवर का जीवन, जानवर जैसे इंसान जीता है। उसके बाद कर्मकांड का मतलब स्वर्ग जाने के लिए और विषय भोगों को प्राप्त करने के लिए वेदों से जुड़ता है और भगवान को झुकता है, हाँ, वो कर्मकांड है। उसके आगे निष्काम कर्मयोग में भगवान को भी कुछ फल अर्पित करता है, लेकिन खुद को भी कुछ प्राप्त करना चाहता है, हम्म, स्वर्ग इत्यादि, प्रजापति बनना, अपनी पारिवारिक चीज़ों के लिए। ऐसे आगे जाकर, हम्म, निष्काम कर्मयोग करेगा। चित्त शुद्ध होने के बाद ज्ञान जग जाएगा, तब ज्ञान योगी बनेगा। तो ज्ञान योगी बहु नाम जन्म नाम ते ज्ञानवान माम प्रपद्यते वासुदेव सर्वमिति, तब भगवान वासुदेव की शरण लेगा, तब तब ज्ञान योग में आ जाएगा। अभी ध्यान योग सिर्फ शांत रस में रहकर भगवान की, भगवान को ध्यान मुद्रा में देख रहा है अपने हृदय में, ध्यानावस्थित तद्गते मनसा पश्यन्त्यम योगिनो, ऐसे करते करते बहुत सालों के बाद उसको भगवान के ऊपर प्रेम जग जाएगा, हाँ? तब वो भक्ति योग में जुड़कर भगवान के साथ भक्ति करेगा। जैसे आप देख रहे हैं एक गोप लौट गया गोलोक धाम में, भगवान को मिल रहा है, अभी गले मिल रहे हैं भगवान उसको। इस तरह हम लोग भी अंततोगत्वा भगवत धाम लौट जाएंगे बहुत जन्मों के बाद। तो इसको दो तरीके से हम जा सकते हैं, या तो आप सीढ़ी में चढ़िए, जैसे सौ माले वाला आ, आ, बिल्डिंग हो, आपको चढ़ना हो तो थक जाएंगे आप, पसीना छूटेगा। इस तरह सीढ़ी में भी चढ़ सकता है कोई। ये सीढ़ी में चढ़ने के लिए एक एक सीढ़ी के लिए आपको हजारों लाखों जन्म काटना पड़ेगा। लेकिन कोई भगवान के शुद्ध वैष्णव भक्त का आश्रय ले लिया, सीधा भक्ति योग में लिफ्ट में जा सकता है। वो लिफ्ट के अंदर घुस जाओ, बटन ऑन करो, सीधा सवा माला पहुंच जाएगा वो। हाँ, वो भक्ति योग है, वो डायरेक्ट मेथड है। तो इधर बताते हैं कि हाँ, कर्म, ये बता दिया मैंने शुरुआत में बता दिया आपको, निष्काम कर्म योग में दो चीजें हैं। उसमें ज्ञानी जैसे ये क्या करता है, चीजों से अनासक्त है ये, हाँ, दुनिया के चीजों से, हाँ, और ज्ञान को भी जगाता है शुद्धिकरण के द्वारा निष्काम कर्म योग में। और योगी जैसे ये इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगाने के कारण तृष्णा चला जाता है भक्त के हृदय से, हाँ? इसके कारण वो योगी के समान है। इस तरह बलदेव विद्याभूषण बताते हैं कि ज्ञानी योगी दोनों में जो अच्छा गुण है, अच्छा साइड है, वो निष्काम कर्म योगी को प्राप्त हो जाता है। बताते हैं आरुरुक्षोर्मुनेर्योगं कर्म कारणमुच्यते योगारूढ़स्य तस्यैव शमः कारणमुच्यते। तो आ, इसका मतलब क्या है? क्या निष्काम कर्म योगी लोग जो हैं, उसका मतलब अष्टांग योग के साथ साथ उनको पूरा हमेशा निष्काम कर्म योग भी करते जाना होगा क्या? वो बोल रहे हैं नहीं। तो निष्काम कर्म योग का मतलब है कर्म करके फल अर्पित करता है, वो योगारूढ़ बोलते हैं उसको। योगारूढ़ के स्तर पार करके योगारूढ़ तक आ गया, तब ये ये निष्काम कर्म योग जो है दुनिया के जिम्मेदारियों से ऊपर उठ जाता है, उसको सिर्फ श्रवण कीर्तन करना है उसको, हाँ, उस स्तर पर पहुंच जाएगा वो। भगवान खुद ही उद्धव को बताते हैं, तावत् कर्माणि कुर्वीत न निर्विद्येत यावता मत्कथा श्रवणादौ वा श्रद्धा यावन्न जायते। देखो उद्धव, ये दुनिया में निष्काम कर्म योग व्यक्ति को उस समय तक करना है जब तक श्रवण कीर्तन, मेरे श्रवण कीर्तन के ऊपर पूरा रुचि नहीं जगा हो, तब तक वो कर ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र का कर्म करके फल अर्पित करते जाएगा वो। लेकिन मेरे श्रवण कीर्तन के लिए रुचि जग गया, वो अपने वर्णाश्रम कर्म को बंद करके अभी पूरा मेरे श्रवण कीर्तन में लग सकता है। भगवान बताते हैं, अभी वही बताते हैं उसको, योगा रूढ़ बोलते हैं उसको।
हम्म। यदा हिनेन्द्रियार्थेषु न कर्म स्वनुषज्जते सर्वसंकल्प संन्यासी योगारूढ़स्तदोच्यते। बताते हैं कि जब वो अपने सब भौतिक इच्छाओं को त्याग दिया किसी ने, वो योगारूढ़ के स्तर पर आ गया, वो इंद्रिय तृप्ति के स्तर पर काम नहीं करता वो। हम्म, हम्म, ये बताते हैं। तो ये, ये दो, दो अंगों को बता रहा है इधर। तो इधर देखिए अष्टांग योग के बारे में आगे वर्णन आए, आएगा इसके बारे में। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारण, ध्यान, समाधि इत्यादि पतंजलि योग सूत्रों से। तो इसमें इसके वर्णन बाद में हम करेंगे, जब वो श्लोक आएगा उधर करेंगे हम। तो योगारूढ़ शुरुआत करने वाला होता है। तो योगारूढ़ वो ध्यान के स्तर के ऊपर, ध्यान, धारणा, ध्यान, समाधि, वो योगारूढ़ है वो। तो इधर बताते हैं कि जब हम योगारूढ़ के स्तर पर आने के पहले मन की संयम करना होता है, इसलिए भी मन की बात आता है अभी। इधर आप देख रहे हैं कि प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि तात्पर्य में अगर कोई कृष्ण भावना में लगा हो तो अपने आप में वो तृप्त रहेगा। मैं पिक्चर में दिखा है इधर एक सुदामा, सुदामा नाम का एक फ्लोरिस्ट था जो फल फूल वाला था वो। जब कृष्ण बलराम मथुरा में पहुंचे, वो दोनों को एक हार बनाकर पहनाया उनको, दोनों को नमस्कार किया। भगवान ने पूछा सुदामा को, ये दूसरा सुदामा है ये, हाँ? जो द्वारका में गया वो नहीं है। तो इनको पूछा भगवान ने क्या चाहिए सुदामा बताओ। वो बोला कुछ नहीं चाहिए भगवान मुझे, आपको दर्शन प्राप्त हो गया और क्या चाहिए मुझे। इस दुनिया में रहने वाले सब जीव राशियां तड़प रहे हैं, उनको भी आपकी भक्ति प्राप्त हो जाए और वो सब संतुष्ट हो सके, यही मेरा प्रार्थना है, इसे बोला। तो भगवान ने बोला सुदामा को, सुदामा मैं तुमको आशीर्वाद देता हूँ कि इस दुनिया में रहते समय तुम, तुम्हारी सब ज़रूरतों को मैं पूर्ति कर दूंगा, सब इंद्रियों की ज़रूरत जो भी है उसको मैं प्रदान करूंगा, तुमको खुशी से रहोगे इस दुनिया में, और मृत्यु के बाद तुम मेरे धाम में आ जाओगे। भगवान ने ऐसा आशीर्वाद दिया उनको। तो इस तरह भक्त के पास कुछ इच्छा नहीं होता। इधर देखिए फल वाली प्रेम से दे रही है सब फल कृष्ण को, अपेक्षा कुछ नहीं है मन में, फिर भी भगवान उसके टोकरी को भर दिया सोना चांदी रत्नों से, फिर भी उसकी अपेक्षा नहीं थी वो। इसके विरुद्ध आप विश्वामित्र देखिए, अभी वो योगी है, योगी का मतलब इंद्रिय का संयम करना चाहिए, लेकिन संयम करने के साथ साथ थोड़ा संयम भी छूट गया उनका मेनका को देखकर। हाँ। बाद में उनका तपोबलम चला गया। जब त्रिशंकु को उन्होंने त्रिशंकु स्वर्ग प्रदान करने के लिए एक लोक की सृष्टि किया उन्होंने, हाँ। इसके कारण उनका तपोबलम घट गया। इस तरह योगी लोग, ज्ञानी लोग मन और इंद्रियों से ही विचलित होते हैं, इसलिए मन के बारे में अभी भगवान आगे बताएंगे। इसे इसमें हाँ, योगारूढ़ स्तर पर आने के पहले मन को, मन और इंद्रियों को संयम करना है, इसलिए भगवान बताते हैं इधर, उद्धरेदात्मनात्मानं नात्मानम् अवसादयेत् आत्मैव हि आत्मनो बन्धुर् आत्मैव भगवान बताते हैं कि ये मन को लेकर हमें उठना चाहिए ऊपर, पतन नहीं होना चाहिए हमारा। इधर देखिए, हम्म, इंद्रियों के विषयों में इस दुनिया में इंसान फंस जाता है। तो पांच इंद्रिय दिखाया है इधर, हाँ, इनके द्वारा ही मन सब चीज़ों को अनुभव करता है इस दुनिया में। तो इस दुनिया के जो चमकने दमकने वाले पदार्थों से हमें आकर्षित नहीं होना चाहिए, मन को उनसे निकालना चाहिए। प्रभुपाद जी बता रहे हैं इधर, वही पॉइंट। हाँ, इधर देखिए पांच प्राणियों का उदाहरण दिया है। हिरण जो है कुछ गाना सुनकर एक शिकारी के पकड़ में आ जाता है। जो मधुमक्खी जो है फूल को सूंघ सूंघ कर सो जाता है, कमल में रात रात को फंस जाता है वो। मछली जो है कीड़ा को पकड़ने के पीछे मछुआरा के पकड़ में आ जाता है वो। और तितली जो है आग की देखकर उसको लगता है कि ये सूर्यमुखी फ्लावर है, सूर्यमुखी फूल है, आग में जाकर रोस्ट हो जाता है वो। हाथी जो है उसको पकड़ते हैं हथनी को दिखाकर, बाद में वो प्रशिक्षण लेने के लिए तैयार नहीं है हाथी, तो हथनी को उसके निकट छोड़ते हैं, तो हथनी उसको कंट्रोल में लाती है। वो बोलती है मैं भी ट्रेनिंग लिया, तुम भी ट्रेनिंग लो। हाँ? उसको भी चार एक कुर्सी के बिठा देते हैं चारों पाँव को रखकर <laughs> ऐसे सर्कस में। इस तरह ये पांच अलग अलग प्राणी पांच अवयवों से पकड़ में आते हैं। लेकिन इंसान के पास ये पांच अवयव हैं भगवान ने दिया है सही सदुपयोग करने के लिए। अगर हम भगवान की सेवा में सदुपयोग नहीं करेंगे, हम हमको भी ये पांचों इंद्रिय दूषित अवस्था में लेके जाएंगे इस दुनिया में, वही बताते हैं। तो श्रीपाद रामानुजाचार्य का, का एक उपाय बताया, मैं दिखाऊंगा आपको। यह अनियंत्रित मन अलग अलग समस्याओं को देता है इस तरह है इस दुनिया में भी। इसलिए मन और इंद्रिय को कैसे संयम करें हम? ये इंद्रिय घोड़े हैं, मन रस्सी है, बुद्धि ड्राइवर है। तो बुद्धि को मजबूत करना चाहिए शास्त्रों को पढ़कर, और दूषित मन को शुद्ध करना चाहिए हरिनाम के द्वारा, और इंद्रियों को वश में करना चाहिए, तब आत्मा शांति से रह सकता है। श्रीपाद रामानुजाचार्य बताते हैं कि जब एक इंद्रिय भोगों की विषमता को समझकर एक इंसान अपने इंद्रियों को अंदर ले लेता है, उससे इंद्रिय विषय भोग जो है, ये इंद्रिय विषय जो है वो दूर चले जाते हैं, क्योंकि वो उनसे क्या कर लेता है, अपने मन और इंद्रियों को अंदर ले लिया, जैसे कछुआ जैसे। फिर भी श्रीपाद रामाचार्य बताते हैं कि मन के अंदर वासनाएं हैं, वो बार बार उठते रहेंगे उसको। हाँ, अभी तो मन के वासनाएं छूटे नहीं, इसलिए वो अंदर ही अंदर तड़पता रहेगा वो। हाँ, ऐसे व्यक्ति उसके उसका एक स्पर्धा होता है, एक आत्मज्ञान पाने की इच्छा है, दूसरी ओर इंद्रिय भोग करने की इच्छा भी होता है मन में, करता नहीं है लेकिन करने की इच्छा हो रहा है। ऐसे दोनों के बीच में एक खींचा खींची होता है।
तो बोलते हैं कि भगवान इसलिए बोलते हैं गीता में, तुम ऐसे मन जो विचलित हुआ मन को मेरे ऊपर लगाओ अर्जुन। हाँ? जब कोई मेरे ऊपर ध्यान करता है योगी भी परमात्मा के ऊपर, परमात्मा की खूबसूरती देखकर, उनकी शुद्धता देखकर, उनकी महानता देखकर परमात्मा के गुणों के बारे में पढ़ना चाहिए, इसलिए बताते हैं। तो तब हमारे हृदय में जो भी अशुद्ध है वो सब पूरा जल कर राख बन जाएगा, हाँ? सब अशुद्धि। और चित्त शुद्ध होने के बाद आत्मा को पोषण मिलने के बाद शक्ति बढ़ जाता है, इंद्रिय विषयों को नकार सकता है आसानी से, ऐसे बताते हैं। बंधुरात्मात्मनस्तस्य येनात्मैवात्मना जितः अनात्मनस्तु शत्रुत्वे वर्तेतात्मैव शत्रुवत्। मन जो है उसके साथ हम मैत्री जोड़ सकते हैं, नहीं तो वो हमारा बड़ा दुश्मन बन सकता है। हाँ, बताते हैं कि साधारणतः इस दुनिया में बद्ध जीव के लिए अजित मनसः स्वकीयम एव मनः स्वस्य शत्रुवत् शत्रुत्वे वर्तेत, स्वनिश्रेयसवि परीते वर्तेत। इसका मतलब क्या है, इस दुनिया में देखा जाता है कि भगवान को प्राप्त करने में मन बड़ा दुश्मन ही बनता है इस दुनिया में, ज़्यादा से ज़्यादा बद्ध अवस्था में। इसलिए एक व्यक्ति को क्या करना चाहिए, इधर बताते हैं मन को पहले प्रशिक्षण दो। क्या है, इस भौतिक पदार्थों से दूर रहने के लिए। और बताते हैं कि एक शुद्ध जीव जो है, वो अभी समझता है कि मेरे मन अहंकार के साथ जुड़कर भौतिक पदार्थों से पहचान रहा है, इसलिए वो अहंकार से छूट कर भगवान की सेवा में अपने अहंकार को लगाता है। उसको शुद्ध अहंकार बोलते हैं उसको। मैं कृष्णदास हूँ, कृष्ण मेरे स्वामी हैं। जब से वो शुद्ध अहंकार जग जाता है तो बुद्धि मन इंद्रिय उसके पीछे जाते हैं, तब पूरे भगवान की सेवा में लगेंगे। तब जब तक अशुद्ध मिथ्या अहंकार है तब हम सोचते हैं कि मैं गोरा हूँ, काला हूँ, पढ़ा लिखा हूँ, मैं इस दुनिया का हूँ, मैं पुरुष हूँ, वो स्त्री है, इस दुनिया की चीज़ों से हम आकर्षित होते हैं। इसलिए हमें प्रशिक्षण देना चाहिए, ऐसे बताते हैं। मन मन दोनों कर सकता है, बंधन में भी डाल सकता है, उठा भी सकता है हमको। तो इधर इधर देखिए ग्रीन कलर बॉक्स में कैसे मन को उठाया जाए। हमेशा मन और इंद्रियों को कृष्ण भावनामृत में लगाइए, बता रहे हैं। परमात्मा को मिलिए आपके हृदय में। परमात्मा को मिलने से भी ज़्यादा आसान चीज़ है भगवान के श्री विग्रह की दर्शन करना और हरिनाम की जपना, वो इससे भी आसान है। क्योंकि योग का मूलभूत उद्देश्य है मन और इंद्रियों को संयमित करना, वो ही। देखिए इधर एक दूषित मन और शुद्ध मन दोनों को दिखाया गया है। शुद्ध मन इंद्रिय तृप्ति से अनासक्त हो जाता है, ऊपर उठाता है। दूषित मन इंद्रिय तृप्ति से आसक्त हो जाता है, पतन का कारण बनता है। जिदात्मन प्रशांतस्य परमात्मा समाहितः शीतोष्ण सुख दुःखेषु तथा मानापमानयोः।
हाँ, अभी तीन श्लोक में बता रहे हैं कि योगारूढ़ के बारे में। हम्म, अब योगारूढ़ के स्तर पर कोई आ गया, उसका पहला लक्षण क्या है? वो मन को जीत लिया है, इंद्रियों को जीत लिया। अभी मन और इंद्रिय, इंद्रिय भोग के पीछे नहीं भागते हम्म, ऐसे व्यक्ति को। इसके बदले क्या बोलता है? वो शीत उष्ण सुख दुख मान अपमान इत्यादि से ऊपर उठ जाता है। देखिए जड़ भरत नाम के जो भरत महाराज का तीसरा अवतार है, तीसरे बार आए थे वो, पहले बार भरत थे, उसके बाद हिरण बने, तीसरे बार जड़ भरत बने। उसमें ब्राह्मण के घर में जन्म लिया था उन्होंने, लेकिन एकदम शांत स्वभाव के थे, किसी के साथ गूँगे जैसे बहरे जैसे बर्ताव किया, क्योंकि उन्होंने सोचा इस जन्म में मुझे मुक्त होकर भगवद्धाम लौटना ही लौटना है मुझे, किसी के साथ झगड़ा नहीं करूंगा। इसलिए उनके भाई जला चावल देते थे, जला हुआ चावल देते थे, खाते थे वो जड़ भरत, शिकायत नहीं करते थे। कभी अच्छा मिलता था भोजन, कभी अच्छा नहीं मिलता था। तो इस तरह उनको शीत उष्ण बोलते हैं ना, घर में जो अच्छा बुरा मिला सहन कर लिया उन्होंने। उनको बगीचे में खड़ा किया, एक स्कैरक्रो के रूप में जो कौवों को भगाने के लिए खड़ा करते हैं ना, ऐसे उनको खड़ा किया, वो खड़ा रहे उधर। घर के सब चीज़ों को सहन किया उन्होंने। बाद में जंगल में जब गए, काली के डकैतों ने उनको पकड़कर, हाँ, हार पहनाकर, चंदन कुमकुम को पहनाकर, अच्छे अच्छे कपड़े पहनाकर भोजन दिया खाने के लिए, सुख दिया उन्होंने। <laughs> बाद में वो लोग कड़क लेकर काटने के लिए गए गर्दन, वो सुख दुख में समान रहे वो। उसके आगे जाकर रहुगण नाम का राजा उनको निंदा किया, बोला कि अभी मेरे पालकी ठीक तरह से क्यों नहीं उठा रहे हो, निंदा को भी परवाह नहीं किया उन्होंने। बाद में इन्होंने दो शब्द बोला, वो नीचे उतर कर दंडवत प्रणाम करके बहुत मान सम्मान दिया। तो इस तरह शीत उष्ण मान मान अपमान और सुख दुख में समान रहे तो वो जितात्मन है, मन को जीत लिया था जड़ भरत ने। ऐसे हमको ऐसे योगा रूढ़ भक्तों से हम, वो वासुदेव के महान भक्त थे भगवान के, क्योंकि उन्होंने सुपीरियर डिक्टेशन, क्योंकि भगवान के आदेश को लेकर अपने जीवन में उतारा उन्होंने। इसलिए अगर हम भगवान के आदेश नहीं लेते हैं जीवन में, नीचे देखें उसके सर में क्या क्या चक्कर है उसका, है? इस तरह के सारे दुनिया भर की चीजें रहेंगे हमारे सर में <laughs> जब तक हम भगवान की बातों को नहीं मानते हैं। तो ऐसे व्यक्ति आगे आठवां नौवां श्लोक में दो चीज दिया गया है। इस दुनिया के सामानों को कैसे देखता है, इस दुनिया के लोगों को कैसे देखता है, दो श्लोकों में भी पढ़ लेते हैं उसको। हाँ? यही फ्लोचरण दिखाया गया है। ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा कूटस्थो जितेंद्रियः युक्त इत्युच्यते योगी समलोष्ट्राश्म कांचनः। बोलते हैं कि इस तरह ज्ञान विज्ञान, अभी ज्ञान क्या है विज्ञान क्या है समझाया है। श्रीधर स्वामी बताते हैं कि ज्ञानम औपदेशिकम, जो गुरु से उपदेश प्राप्त करके हमने समझा है चीज, उसको ज्ञान बोलते हैं। और विज्ञान क्या है? विज्ञानम अपरोक्षानु व्यवस्थाभ्याम, उसका मतलब है गुरु ने जो बोला है उसका साक्षात्कार खुद भी कर लिया, खुद की आंखों से भी देख पा रहे हैं, उसको विज्ञान बोलते हैं उसको।
तो इस तरह बताते हैं कि वैदिक ग्रंथों को पढ़कर उससे भी साक्षात्कार प्राप्त हो सकता है, माधवाचार्य बताते हैं। इस तरह भगवान के गुह्य बातें जो लीलाएँ हैं उसको समझना भी विज्ञान है, ऐसे बताते हैं। तो कूटस्थ का मतलब शुद्ध अवस्था में रहता है हमेशा, चक्रवर्ती ठाकुर बताते हैं ऐसे। युक्त का मतलब है निष्काम कर्मयोग में लगा हो। हाँ। तो प्रभु जी बताते हैं कि समलोष्टाश्म कांचन का मतलब है वो सोना पत्थर दोनों को एक समान देखता है, उसका मतलब क्या है? जैसे प्रभुपाद जी को अगर कोई रोल्स रॉयस गाड़ी देते हैं, ठीक है, स्वीकारेंगे। अगर कोई बुलक कार्ट में बैलगाड़ी में लेके जाते हैं वो भी सामान देखेंगे ऐसे हैं। इस तरह प्रभुपाद जी बोलते हैं कि, अ, वो कभी भी, अ, अपने मनोधर्म के द्वारा समझता नहीं, शास्त्रों के तौर पर परंपरागत ज्ञान भी समझता है, ऐसे बताते हैं। हम्म। सुहृन्मित्रारि उदासीन मध्यस्थ द्वेष्य बंधुषु साधुष्वपि च पापेषु समबुद्धिर्विशिष्यते। सब लोगों को एक समान ट्रीटमेंट देता है वो। इधर किस किस को इधर बताया गया, इधर देखेंगे आप। हाँ। सु-, सुहृत स्वभावेनैव, अ, हिताशंसी, उसका मतलब है जो सदा दूसरों की भलाई सोचने वाला, अगर कोई मित्र हो, दुश्मन हो, हाँ, हाँ, उदासीन हो, मत, इसका मतलब है द्वेष को भी, साधु को भी, पापी को भी समान देखता है। सबके शरीर में एक ही तरह का आत्मा को देखता है वो, हाँ, योगारूढ़ व्यक्ति। इसके, इसके कारण किसी से उसका बैरी भावना नहीं है। धीरा धीर जन प्रिय प्रिय करो, गोस्वामी लोग ऐसे थे। हाँ। आ, जैसे चैतन्य महाप्रभु नित्यानंद प्रभु, नित्यानंद प्रभु ने जगाई मधाई का उद्धार किया जो महापापी थे। हाँ। इस तरह हरिदास ठाकुर ने एक वेश्या का उद्धार किया, प्रभुपाद जी ने हिप्पियों का उद्धार किया। वो लोगों ने ये देखा नहीं कि दोष नहीं देखा उनमें, देखा कि इनके अंदर भी आत्मा है, भगवान का अंश है, इनके अंदर भी कृष्ण भावनामृत की चिंगारी है, उसको देखकर उसको वर्धन किया, शुद्ध भक्त बनाया उनको। इस तरह ये योगारूढ़ का असली, अ, स्तर है। माधवाचार्य के तात्पर्य दिए हैं, बाद में आप पढ़ लीजिए, देख लीजिए। श्रील प्रभुपाद की। Thank you very much.